जय जिनेंद्र मित्रों, आज हम jain dharma के मुख्य पर्व पर्युषण महापर्व के बारे में जानेंगे। इस वीडियो में हम इन सात तथ्यों के बारे में बात करेंगे। पहला, पर्युषण पर्व क्या है, इस शब्द का अर्थ क्या है। दूसरा, पर्युषण पर्व कब मनाया जाता है। तीसरा, पर्युषण पर्व कैसे मनाया जाता है, इस पर्व में लोग क्या करते हैं। चौथा, पर्युषण पर्व मनाने का क्या उद्देश्य है। पांचवा, संवत्सरी या क्षमायाचना पर्व कब मनाया जाता है, इसे कैसे मनाया जाता है। छठा, संवत्सरी मनाने का क्या उद्देश्य है। और सातवां व अंतिम, जैन मुनि पुलक सागर जी महाराज पर्युषण पर्व पर क्या कहते हैं। इसलिए आपसे अनुरोध है कि इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। पर्युषण पर्व का जैन समाज में सबसे अधिक महत्व है। इस पर्व को पर्वाधिराज कहते हैं। अतः सबसे पहले हम पर्युषण शब्द के अर्थ को जान लेते हैं। पर्युषण शब्द परि व ऊषण शब्द से बना है। परि का अर्थ है चारों तरफ से, व ऊषण का अर्थ है धर्म की आराधना। इसलिए जब चारों तरफ से या सभी तरीकों से धर्म व प्रभु की आराधना की जाती है, उस पर्व को पर्युषण महापर्व कहा जाता है। यह पर्व भाद्रपद या भादौ मास में बड़े उल्लास के साथ मनाया जाता है। पर्युषण पर्व आठ दिनों तक चलता है। इन आठ दिनों में विभिन्न धार्मिक क्रियाओं से आत्मा की शुद्धि की जाती है ताकि जन्म मरण के चक्र से मुक्ति पाई जा सके। इन धार्मिक क्रियाओं के दो भाग हैं। पहला है साधना व प्रभु की आराधना। इसमें लोग सांसारिक मोह माया से दूर होकर मंदिरों में भगवान की पूजा अर्चना करते हैं। मंदिर, उपाश्रय स्थानक तथा संवरण परिसर में अधिकतम समय तक लोग रहते हैं। पर्युषण पर्व में अभिषेक, आरती, जाप एवं गुरुओं के समागम में अधिक से अधिक समय को व्यतीत किया जाता है। इसके साथ ही दैनिक व्यावसायिक व सावध्य क्रियाओं से दूर रहने का प्रयास किया जाता है। साथ ही कल्पसूत्र या तत्वार्थ सूत्र का वाचन और विवेचन किया जाता है और संत मुनियों और विद्वानों के सानिध्य में स्वाध्याय किया जाता है। दूसरा है तप और त्याग। इसमें लोग उपवास, बेला, तेला, अट्ठाई, मांस खमण आदि तप करते हैं। बहुत से लोग बिना कुछ खाए बिना कुछ पिए निर्जला तपस्या करते हैं। अतः पर्युषण महापर्व के आठ दिनों में इन दो तरीके साधना व तप से अपने इंद्रियों को वश में करके विजय प्राप्त करने का प्रयास किया जाता है। पर्युषण महापर्व के आठवें व अंतिम दिन samvatsari parva मनाया जाता है। उस दिन लोग उपवास रखते हैं और स्वयं के पापों की आलोचना करते हुए भविष्य में उनसे बचने की प्रतिज्ञा करते हैं। इसके साथ ही वे चौरासी लाख योनियों में विचरण कर रहे समस्त जीवों से kshama मांगते हुए यह सूचित करते हैं कि उनका किसी से कोई बैर नहीं है। इसके साथ ही वे संकल्प लेते हैं कि वे पर्यावरण में कोई हस्तक्षेप नहीं करेंगे। मन, वचन और काया से जानते या अनजानते वे किसी भी हिंसा की गतिविधि में भाग न तो स्वयं लेंगे, न दूसरों को लेने को कहेंगे और न लेने वालों का अनुमोदन करेंगे। यह आश्वासन देने के लिए उनका किसी से कोई बैर नहीं है। वे यह भी घोषित करते हैं कि उन्होंने विश्व के समस्त जीवों को kshama कर दिया है और उन जीवों को kshama मांगने वालों से डरने की कोई जरूरत नहीं है। अब प्रश्न है, पर्युषण महापर्व का उद्देश्य क्या है?
पर्युषण पर्व मनाने का मूल उद्देश्य आत्मा को शुद्ध बनाने के लिए आवश्यक उपक्रमों जैसे साधना व तप पर ध्यान केंद्रित करना होता है। आपको बता दें कि jain dharma में अहिंसा एवं आत्मा की शुद्धि को सबसे महत्वपूर्ण स्थान दिया जाता है। प्रत्येक समय हमारे द्वारा किए गए अच्छे या बुरे कर्मों से कर्म बनता है, जिनका फल हमें अवश्य भोगना पड़ता है। शुभ कर्म जीवन व आत्मा को उच्च स्थान तक ले जाता है, वहीं अशुभ कर्मों से हमारी आत्मा मलिन होती जाती है। पर्युषण पर्व के दौरान विभिन्न धार्मिक क्रिया जैसे तप और साधना से आत्मशुद्धि की जाती है वह मोक्ष मार्ग को प्रशस्त करने का प्रयास किया जाता है ताकि जन्म मरण के चक्र से मुक्ति पाई जा सके। जब तक अशुभ कर्मों का बंधन नहीं छूटेगा तब तक आत्मा के सच्चे स्वरूप को हम नहीं पा सकते। इस पर्व में सभी के द्वारा मन वचन काया से अहिंसक धर्म का पूर्ण रूप से पालन करने का प्रयत्न करते हुए किसी भी प्रकार के अनावश्यक कार्य को करने से परहेज किया जाता है। शास्त्रों की विवेचना की जाती है व जप के माध्यम से कर्मों को काटने का प्रयत्न किया जाता है। व्रत व उपवास करके आत्मकेंद्रित व विषय कषायों से दूर रहा जाता है। पर्युषण पर्व आत्ममंथन का पर्व है, जिसमें यह संकल्प लिया जाता है कि प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से जीव मात्र को किसी भी प्रकार का कष्ट नहीं पहुंचाएंगे, वे किसी से कोई बैर भाव नहीं रखेंगे। samvatsari parva का उद्देश्य स्वयं को प्रकृति के निकट ले जाना होता है। माना जाता है कि kshama देने से आप अन्य समस्त जीवों को अभय दान देते हैं और उनकी रक्षा करने का संकल्प लेते हैं। तब आप संयम और विवेक का अनुसरण करेंगे, आत्मिक शांति अनुभव करेंगे और सभी जीवों और पदार्थों के प्रति मैत्री भाव रखेंगे। आत्मा तभी शुद्ध रह सकती है जब वह अपने से बाहर हस्तक्षेप ना करे और बाहरी तत्व से विचलित ना हो। kshama भाव इसका मूल मंत्र है। जैन मुनि पुलक सागर जी महाराज कहते हैं कि हर त्योहार में हम श्रृंगार करते हैं, सजते संवरते हैं, नए कपड़े पहनते हैं, लेकिन पर्युषण में राग रंग नहीं, जप और वैराग्य की साधना की जाती है। पर्युषण महापर्व में हम भोग विलास और श्रृंगार का त्याग करते हैं। हर त्यौहार में बच्चे कहते हैं कि हमें अच्छा खाना है, अच्छा पहनना है, लेकिन पर्युषण महापर्व में बच्चा खाने के लिए नहीं, बल्कि बच्चा कहता है कि मैं एकासन करूंगा, मैं उपवास करूंगा, मैं तपस्या करूंगा। सिर्फ jain dharma में ही यह त्याग तपस्या का पर्व आता है। इसमें श्रावक श्राविका रंगीन कपड़े त्याग कर धवल वस्त्र पहनकर त्याग और संयम रूपी वस्त्र धारण कर लेते हैं। यदि पर्युषण महापर्व में हमने अच्छी तरह साधना व तपस्या कर ली तो हमारा मोक्ष का द्वार खुल जाएगा। इस तरह से पर्युषण महापर्व के आठ दिनों में संयम व विवेक के प्रयोग का अभ्यास चलता रहता है। यह वीडियो आपको कैसी लगी नीचे कमेंट करके बताइए और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और यदि आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें। धन्यवाद।